अलो बच्वों लेट्सीट दू कुशन दे डायमेटर ओफ ड्राइविंग वील और बस इस वन पॉर्टी सेंटिमेटर आव मेनी रेवलुशन पर मिनट मस्ट भी वील मेक इन ओडर तो कीप दे स्पीड ओफ 66 किलोमिटर्स पर आवर। ठीके बचो तो हमें निकालना है कि कितने रेवल्यूशन पर मिनट होने चाहिए ठीके बचो तो इस कुशन को करने के लिए हम क्या करेंगे की कंसेप्ट यूज और की कंसेप्ट के नदर हमारा क्या हो जाएगा तो key concept के अंदर हमारे पास number of revolution n is equals to तो n की value कितनी हो जाएगी distance distance in distance in one minute ठीक है बचो distance in one minute divided by distance in distance in one revolution distance in one revolution ठीक है बचो तो यहां से हमारे पास में number of revolution आ जाएगे और distance in one revolution यह हमारा first concept हो जाएगा और distance in one revolution कितनी होगी तो distance in in one revolution distance in one revolution is equals to अब distance one revolution के अंदर कितनी होगी तो उसकी circumference के equal हो जाएगी तो यहे equal हो जाएगी 2 pi r के ठीक है बचो तो यह हमने दोनों concept देख लिए जो हमें use करने है तो अब देखो यहां पर speed हमें कितनी गिवन है 66 km per hour ठीक है बचो तो सबसे पहले हम distance in one revolution निकाल लेते हैं तो distance is equals to तो distance is equals to हमारे पास में कितनी आ जाएगी तो 2 divided by 2 multiplied by 22 divided by 7 अब हमें यहां पर क्या दे रखा है diameter given है तो d is equals to हमारे को given है 140 cm ठीक है बचो तो यहां से हमारे पास में जो रेडियस हो जाएगी 140 divided by 2 ठीक है बचो तो यह आगे हमारे पास में 70 cm मुल्टिप्लाइड बाइ तो यहां में distance निकालनी है तो आगे multiply नहीं होगा तो यहां पर 7 को इसको cancel करेंगे तो यहां पर कितना आ जाएगा टेन आ जाएगा 10 को 2 22 से multiply करेंगे तो 44 44 को 10 से multiply कर देगे तो 440 सेंटिमेटर एक रेवल्यूशन के अंदर डिस्टेंस ट्रेवल होगी अब हम देखेंगे डिस्टेंस इन डिस्टेंस इन वन मिनट कितनी हो जाएगी हमारी अब वो कितना कर रहा है कि उसकी स्पीड है 66 किलोमेटर पर आवर यानि एक आवर के अंदर 66 किलोमेटर तो इसको हम क्या कर देंगे कि इसको हम मिनटर केंदर कनवर्ट कर देंगे तो यह इतने मिनटर हो जाएगे पर multiply कर देंगे तो यहां से हमारे पास में आ जाएगा 11000 ठीक है बचो तो यह इतनी distance हो जाएगी एक मिनट के अंदर cover ठीक है बचो तो अब हमें निकालना है number of revolution तो distance in one minute हमारे पास में कितनी है 11000 डिवाइड़ बाइ distance in one revolution हमारे पास कितनी है 400 40 ठीक है बचो तो इसको कैंसल करेंगे तो यहां 0 से 0 कैंसल हो जाएगा 11 को कैंसल करेंगे तो यहां पर 1 आ जाएगा यहां पर 4 आ जाएगा ठीक है बचो तो हमारे पास में कितना बच जाएगा 1000, 1000 divided by 4, so 4 का divide 1000 के अंदर लगाएंगे, तो यहां से हमारे पास में 250 revolutions आ जाएंगे, so N की value हमारे पास में कितनी आ गए, 250 revolutions, so 250 is the correct answer of this question, I hope you understood it well, best of luck, thank you.